मेरा जैसे टूर्णमेंट गया था, मुझे इतना कॉन्फिडेंस नहीं था अंदर जब मैं खेलने जा रहा था एक समय भे मैंने रावल भाई को भी बोला कि मैंने अपने आपको और टीम को दोनों को नयाई नी दिया जुलाई 5 शुक्रवारा बार्बडोस नली T20 विश्वकप गयद मेले टीम इंडिया बेरिल चंड मारूत दिन्दा सिखा कुणित्तो इद आद मेले रोही चर्मा पड़े जुलाई 4 क्रंदू बेलिग्या 6 गंटेगे देहलिया विमान निल्दाणके मन्तो नंत्र भारतिय ग्रिकेट नियन्त्रण मंडलिय अध्यक्षा रोजर बिण्नी मत्तु कारिय दर्षी जैश अवरोंदिगे टीम इंडिया आटगाररू प्रधानी मोदी अवरन भेटी आगिद्रू इगा मोधी अवरन्ना टीमिन्दिया भेटी माडी सम्वाध नड़सिद्धा संपूर्ण वीडियो परबिद्धिदे इवीडियो वन्ना प्रधान मंत्रिगळ अधिक्रुता एक्स हैंडल निंदा पोस्ट माडला लागिदे निम्मश्रमा सरियाद टाइम नली भला कोड़त्तु अन्ता टीमीन्या स्टार बैटर विराट कोईलिगे प्रधानी मोधी हेलिदारे रोचक फाइनल नली दक्षिना अफ्रिका वन्ना एलु रन्गलिंदा सोलिसो मूलका भारता विश्व कब्यद्धित्तो इड़ी टूर्नियली नानु तंडके कोड़ुगे कोड़ुदु अवागलु एरत्ते नानु तंडके ज्याय कोड़लीला आदरे राहुल भाय नमगे बेंबला कोड़िद्धित्रो सरियाद समय दल्ली उत्तम प्रदर्शना नीडतीरी अन्ता ननंगे धैर्या हेलिद्रो फाइनल नल्ली नानु परिस्थितिगे हेच्चु गमनाहरिस्पेकोंता अन्कोंडे प्रदीक्षनवों बत्की दिवी नम्मोलगे ये नडिता आएदे अन्नो दन्ना नावों एक्स्प्लेइन माड़ो दक्के आगो दिल्ला परिस्थिती कालन कागी नानु नन्न अहंकार वन्ना बिट्पिडो दक्के डिसाइड माड़े नानु आट वन्ना गवरविस्थिनी इदू नन्न गे वरकाउट आईते होंता विराट कोईली हेली दरो उतार चड़ावाते हैं लेकिन एक जो लंबी तपस्या होती है वो समय पर काम आती है आपने खेल में जो तपस्या की है जरुवत पढ़ने पर उसने अपना रंग भी खेरा बताईए इस बार की लड़ाई तो आप उतार सड़ावाली रही आपकी पहले तो बहुत बहुत शुक्री आपका कि आपने हम्जब को यहां बुलाया और यह दिन मेरे लिए बहुत हमेशा मेरे जहान में रहेगा क्योंकि यह पूरे टूर्णामिन में मैं वो कॉंट्रिबूशन नहीं कर पाया जो मैं करना चाहता था और एक समय पे मैंने रहुल भाई को भी बोला कि मैंने अपने आपको और टीम को दोनों को नयाई नहीं दिया अभी तक तो इन्होंने मुझे बोला कि जब situation आएगी तो मुझे भरोसा है कि तुम perform करोगे तो यह conversation हमारी हुई थी और जब हम खेलने भी गए तो मैंने पहले रोईत को बोला क्योंकि मेरा जैसे tournament गया था मुझे इतना confidence नहीं था अंदर जब मैं खेलने जा रहा था कि वैसी batting हो सकीगी जैसी मैं करना चाहता हूं तो जब हम खेलने गए मुझे पहले चार बॉलों में तीन चौके मेंने तो मैंने इसको जाके बोला मैंने का यार ये क्या गेम है मतलब एक दिन ऐसे लगता है एक रन नहीं बनेगा और एक दिन आप जाते हैं और सब कुछ होने लगता है तो तो हाँ पर मुझे फील हुआ कि और इस्पेशली जब हमारी विक्टे गिर गई कि वो सिच्वेशन में मुझे अपने आपको सरेंडर करना है टीम के लिए क्या ज़रूरी है इस समय पे सिर्फ वो ही मेरे फोकस में था और मुझे ऐसा फील हुआ कि वो मुझे उस जोन में डाला गया अब वो मैं किस वज़े से डाला गया वो एक्स्प्लेन करना मुश्किल है बट मुझे ऐसा फील हुआ कि बिल्कुल मैं उस मोमेंट में बंद गया और बाद में मुझे समझ आया कि जो चीज होनी होती है वो किसी भी तरीके से होती है तो यह होना ही था मेरे साथ टीम के साथ अगर आप मैच भी देखें जिस तरीके से मैच जीते एंड में जो सिच्वेशन थी हम लोगों ने एक एक बॉल को जिया एंड में जहां से मैच पलटा और हमारे अंदर क्या चल रहा था वो हम एकश्वेशन नहीं कर सकते एक एक बॉल में की मैच यहां जा रहा है वहां जा रहा है एक समय पर उम्मीद छूट चुगी थी उसके बाद हार्दिंग ने विकेट लिया उसके बाद एक एक बाल करके एक एक बाल करके वो एनरजी फिर बनी तो मुझे खुशी इस बात की कि मैं इतने बड़े दिन में कॉंट्रिब्यूट कर पाया टीम के लिए एक मुश्किल समय के बाद और वो पूरा दिन जैसे गया हमारा और जिस तरीके से हम जीते जैसे मैं ने बुला वो मैं कभी नी बुला पाऊंगा अपने जिन्देगे में तो मुझे बस खुशी थी कि मैं टीम को उस जगह तक ले जा पाया जहां से हम मैच को जीतने ही कोशिश कर सकते पर एक ही मतलब जो भी मैं करने की कोशिश कर रहा था वो होनी पा रहा था तो मुझे यही लगा कि जब आप अपनी तरफ से इतनी और आपको यह लगता है कि मैं कर दूँगा तो वो कहीना कि आपका अंकार उपर आ जाता है तो फिर खेल आप से दूर चला जाता है तो वो ही छोडने की जलूरत थी और जैसे मैंने का कि गेम की सिचुएशन ही ऐसी बन गई कि मेरे लिए जगा ही नहीं थी अपने अंकार को उपर रखने की वो पीछे रखना ही पड़ा टीम के लिए और फेर गेम ने फेर जब गेम कोई जद्धी तो गेम ने वापेस उस दिन इस जद्धी तो मुझे ये एक्स्पीरेंस हो ज़ता बाद बदाय विल्या इन्नु टीम इंडिया उपनायका आल्रोंडर आर्धिक पांडिया तम्ब वृत्ती जीवनद कठीन हंत दबगे मात नाडिदरों कलेद आरु तिंगलली टीके मत्तु होरा टगलन्न इटाइमनली नेनुपू माड़कोन्रों कलेद आरु तिंगलली तुम्बा तष्टापट्टिदीनी यावागलू टीका काररिगे पदगली इन्दल्ला आटद मूलक उत्तर कुट्टिदीनी अन्ता निर्धार माणद आगा मूखना आगिद्धा नानू इगलू मूखना आगिद्धीनी तुम्बा कश्टापटे अध्रुष्टा ननना बेंबलस्तु अंता पांध्या है लिद्रो फर्स्ट फर्स था थैंक्यू बुलाने के लिए हमें और वो जो इंटेव्यू के टाइम जो मैं बोला था वो उसलिए था क्योंकि छे मेने थोड़े काफी एंटेटेनिंग रहें मेरे लिए काफी हुदार चड़ाओं के साथ रहे हैं जहां ग्राउंड पे गया हूँ और पब्लिक में बूइंग किया है बहुत सारी चीज़े गई और हमेशा मैंने माना था कि मैं जवाब अगर दूँगा तो मैं खेल से दूँगा कभी अपने जवाब से नहीं दूँगा और उस टाइम भी स्पीचलिस भाभी भी स्पीचलिस हूँ क्योंकि जो बोलते ना आप हमेशा जगड़ते रहतें मैं लाइफ में हमेशा मानता था कि आप बैटल में लड़ते रहें कभी भी ग्राउंड छोड़के ना जाए क्योंकि यह मुश्किल भी यही दिखाता है और सक्सेस भी यही दिखाता है सो बिलीव किया सर कि रहेंगे महनत करेंगे और सब प्लियर्स का सबका कैप्टन कोच सबका सपोर्ट बहुत बढ़िया था और बस प्रिपेशन किया और तयारी किया और उपर वारे तक दिर भी ऐसी दी दिए लास्ट ओर में मौका मिला सूरिया को क्या कहा आप ते सूरिया ने सूरिया ने सूरिया परफेक्ट है न तो फेले कन्फोर्बेशन लिये के भाई हमने सेलिवेट तो गर लिया कि तुरे तो उसके बोला कि नहीं नहीं और गेम चेंजिंग कैच पकड़ लिया जहां से पूरी हम जहां टेंशन में था वाहां से सब खुशी में चलेगे फाइनल लनी तम्हा आइकोनिक कैच बगे एक्सप्लेइन माडिदरो हम फुटिया खो गया सर सर वो मुमेंट पर बस यही था कि कैसे भी करके बॉल मझा पहले यह नहीं सोचा था कि कैच पकड़ लूँगा यह पकड़ूँगा यह था कि उठा के दूसरे साइड दे दू फिर देखा रोई बहुत दूर थे उस टाइम पर और उड़ाया और आगया हाथ में बट यह चीज हमने बहुत प्रैक्टिस करी हुई है पहले से एक चीज के बारे मैंने सोचा था कि बैटिंग तो मैं करता हूँ खाली लेकिन वो खतम होने के बाद और किस चीज में कॉंट्रिब्यूट कर सकता हूँ टीम को फिल्डिंग में और किस चीज में यह भी प्रैक्टिस हो जाते हैं आपके सूरिया ने तो एक सो कितना कह रहा है एक सोपचास एक सो साथ ऐसे कैचिस पहले लिए हैं प्रैक्टिस में तोटल मतलब सर टॉर्नमेंट के स्टार्ट से और पीछे आईपेल से जब आ रहा था था बहुत सारा ऐसा कैचिस पकड़ा था तो पट पता नहीं था कि बगवान ऐसा मोका देगा ऐसे टाइम पे पकड़ने के लिए बट ऐसी प्रैक्टिस की हुई थी पहले से इसलिए वो सिचुएशन में थोड़ा इतना काम था और पता था कि ऐसे सिचुएशन पहले आ चुकी है अपट कोई पीच्चर स्टैंड में बैठा नहीं था ओट ताइम पे बट इस्टैंड में जाधा लोग बैठे दे बट बहुत अच्छा लगा ओव मोमेंट्ट एला क्रेडिट इडी तंड के सलते अंता अर्षदीप सिंग हेलिदरो अपके भी बॉलर्स ने बहुत अच्छे से गेन बाजी की है तो मैं कहूंगा उसका फरल मेरको मिलता रहे आणड काफी मज़ा आ रहा था मेरको विकेट्स मिल रहे थे एंड क्रेडिट सारी टीम को जाता है इन्नो प्रधानी मोधियवरू चाइना मन कुलदीप यादव वरन्ना नावनिमना कुलदीप अथवा देशदीप अंता करीबेका आंता केलिदरो इदके उत्तरा कुट्टा उत्तरा प्रदेश दा स्पिनर नानू देशदवनू अंता हेल कोंडरो प्रदेश प्रदेश मेर अनो घर है अजब हो जा चीडा जाएं भी आतिक मेरे के अशा मेरे खिंट निकाले निकाल और तो अननोब नेएं था बाली प्रदेश पाले कोशिश खरता हूं कि मिडिलोब ने कि निकालो और फास्बोर अच्छाट यह झाले अच्छा ज़एं काफी अच्छा रगता है बहुँ अच्छा फील कर रहा हूं तीन वर्ड कप खेल जुगा हूं और ये अच्छा मौका था ट्रोफी खुटाया तो बहुत पुशी हो रही है इन्नु टीम इंडिया नायका रोही चर्मा कुडा गिद्दक्षन दबगगे गेलु विगागी पट्टा परिश्रम दबगगे मोधी अवर्जोते मात नाडी दरो 2007 में सबसे छोट हुआ खिलाडी और 2024 में विजैई टीम के केप्टन क्या अनुपो करते हैं सच बोलनों तो जब 2007 में मैं परली वार टीम में आया था और एक टूर हमने आइरलेंड में किया था जहां पर राउल भाई कैप्टन थे पर उसके बाद हम सीधा South Africa चले गए World Cup के लिए तो वहां पर World Cup जीत गए पहली बार तो जब इंडिया आये हम World Cup जीत के तो पुरी मुंबई रास्ते में थे हमें एरपोर्ट से वहां कड़े स्टेडियम जाने के लिए पाच घंटा लगा तो दो तीन दिन के बाद मैंने रियलाईस किया कि World Cup जीतना काफी आसान है लेकिन उसके बाद उसके बाद World Cup आते गए बहुत बार हम पास पहुँचे बड़ जीत नहीं पाये ये World Cup में मैं एक चीज बड़े confidence से बोल सकता हूं कि लोगों में काफी desperation और बहुत hunger था जब हम यहां से West Indies गए काफी मुश्किले थी वहाँ पे जब हम New York में पहली बार क्रिकेट हो रहा था कभी क्रिकेट वहाँ पर हुआ नहीं था practice करने के लिए ground अच्छे नहीं थे लेकिन किसी भी लड़कों का उस चीज में ध्यान नहीं था बस एक ही चीज में ध्यान था कि हम Barbados में फाइनल कैसे खिलेंगे तो उससे मतलब ऐसे टीम को captaincy करना भी काफी अच्छा लगता है कि सबका गोल एक है कि कैसे जीतना है और जब हम देखते हैं कि लोगों के चेहरे पे इतनी मुस्कुराठ हैं और लोग enjoy कर रहें एक दूसरे के साथ रात रात तक सडकों में घूम रहें इंडिया का फ्लाइग लेकर तो काफी अच्छा लगता है और हम यह जो ग्रूप है यहां पर इनका हमारा एम भी यह है कि हम next generation को कैसे inspire करते जाए जैसे जब रावल भाई और सचिन टेंडूलकर और सोरो गांगुली लक्षमन यह लोग सब खेलते थे तो हम हमारे लड़कों को inspire किया है बट हमारा भी एक responsibility है कि जो आगे वाले generation हैंगे उनको हम कैसे inspire कर सकते और यह शायद यह वर्लकप से I'm sure कि आने वाले पीडी में वो सा बिल्कुल रही है गईताब हमेंसा इतने serious रहते हो यह तो actually लड़के बता सकते हैं